देखिए गाइज, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं आप लोग Google Adsense account में किस तरह से लॉगिन कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, हम चैनल मोनेटाइज करते हैं तो हम Google Adsense account create कर लेते हैं, सब कुछ परफेक्ट हो जाता है, बट कुछ दिनों बाद जब हम adsense account में लॉगिन करने जाते हैं तो वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम आ जाता है। adsense account पर लॉगिन नहीं हो पाते हैं, वहाँ से हम अपना अर्निंग चेक नहीं कर पाते हैं, हमने कितना dollar कमाया है वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाते, कुछ ऐसा सिस्टम हो जाता है। तो आप किस प्रकार से परफेक्ट तरीके से adsense account में एंटर कर सकते हैं, यह वीडियो होने वाला है। मैं आपको बता दूं, यह वीडियो छोटा ही होने वाला है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, because जब आप वीडियो को अंत तक नहीं देखते हैं तो पूरा नहीं समझ में आता है। जब पूरा समझ में नहीं आता है तो आप लगभग 10 से 12 वीडियो को इसी प्रकार से थोड़ा-थोड़ा देखते हैं, लेकिन आप एक वीडियो से अच्छे तरह से नहीं समझ पाते। तो आप एक वीडियो देखिए, मेरा देखिए या किसी और का पूरा देखिए, तो आप 100% अपना काम कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लें। तो चलिए गाइज हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल क्रोम को ओपन कर लेने हैं। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे टाइप करना है adsense. आपको सिंपली टाइप करना है adsense और सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज देखने को मिलता है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ से आपको फर्स्ट वाले यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज देखने को मिलता है। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे कुछ ऐसा आपको पेज देखने को मिलता है और यहाँ पे आप नीचे की तरफ आते हैं तो आपको देखने को मिलता है गेट स्टार्टेड, या जैसे आप ऊपर की तरफ जाते हैं और ये थ्री डॉट पे आप क्लिक करते हैं तो आपको देखने को मिलता है साइन इन बटन। आप देख सकते हैं साइन इन बटन देखने को मिलता है। तो जैसे ही आप साइन इन बटन पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं ये पेज ओपन हो रहा है और पेज ओपन होने के बाद फिर से आप इसी पेज पे रिडायरेक्ट हो जाते हैं, आप साइन ही नहीं कर पाते हैं। तो आप किस प्रकार से साइन इन करेंगे, तो देखिए दोस्त, सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है गेट स्टार्टेड, या यहाँ से आप जा सकते हैं, या आप जैसे ही थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ भी देखने को मिल जाएगा गेट स्टार्टेड। तो आप कहीं से भी इस पे क्लिक कर सकते हैं। तो मान लीजिए मैं यहीं पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं पेज कुछ ऐसा ओपन होने लगता है।
पेज ओपन होने के बाद आपके सामने पूरे यहाँ पे जो भी जीमेल आईडी यहाँ पे लॉगिन है वो जीमेल आईडी आपको शो होने लगता है। तो जिस भी जीमेल आईडी से आपका अकाउंट बना है, आपका यूट्यूब चैनल लिंक है, तो आपको उसी पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पे जीमेल आईडी दिख रहा है। तो मैं जो भी मेरा जीमेल आईडी लिंक्ड है हमारे adsense account से, उस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं ये कुछ पेज ओपन होने लगता है। तो आप देख सकते हैं ये पेज ओपन हो चुका है। पेज ओपन होने के बाद आप देख सकते हैं कुछ ऐसा पेज आपको देखने को मिलेगा, बट यहाँ भी आपको देखने को नहीं मिल पा रहा कि आपका अर्निंग इस महीने कितना हुआ है। तो आप क्या करेंगे, आप जैसे ही इसको जूम करेंगे तो आपको थ्री डॉट्स यहाँ पे देखने को मिलेगा। इस थ्री डॉट पे आपको क्लिक करने हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो Google Adsense account है वो यूट्यूब से लिंक है, ऐसा देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आप नीचे की तरफ जाएंगे तो नीचे की तरफ जाने के बाद आपको देखने को मिलेगा पेमेंट्स, आपको देखने को मिलेगा पेमेंट्स ऑप्शन, इस पे आपको क्लिक करने हैं। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली पेमेंट इन्फो पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे, अ, यहाँ पे, अ, AdSense account check करने के लिए कि आपका कितना dollar इस समय बना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा zero point zero zero dollar transaction यहाँ पे, क्योंकि अभी तक मेरा ट्रांजैक्शन हुआ ही नहीं है, इस कारण यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो दिखा रहा है। हम क्या करेंगे, यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है पेमेंट्स अकाउंट, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद जो इंडिया यूएस Dollar लिखा है यूट्यूब, यहाँ पे देख सकते हैं, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका अर्निंग देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे किस मंथ में कितना अर्निंग हुआ है यहाँ पे देखने को मिलेगा, और टोटल अर्निंग यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं अपना यूट्यूब की अर्निंग AdSense account में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो पे ज़रूर लाइक करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट करें ताकि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूं आप उसको मिस ना कर पाए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद।